सरशरी द्वारा नया संदेश न्यू विज्डम सीरीज फोर ट्रू प्रोग्रेस इन लाइफ प्यारे खोजियों, आप सबको शविच्छा, हैपी थौट्स हमारे साथ क्या हो रहा है हम कुछ देर के लिए जाकते हैं, बाकी समय सोई रहते हैं या हम बाहर जाकर भी, संसार में जाकर भी, आफिस जाकर भी, कॉलेज जाकर भी, बाजार जाकर भी, अवेर रहते हैं कोई कुछ कह रहा है तो हम तुरंट मानते नहीं हैं, उल्टा हम कुछ अलग बताते हैं कि ये मेरा अनुभाव नहीं है जो आप बोल रहे हो अब ये हो जाने वाला भी वो हो जाने वाला है हमारी प्रार्थनाओं से बदल सकता है हमें ध्यान की हविड लगाने चाहिए लोग अपना उल्लू सिदा करने के लिए क्योंके वे भी अग्यान में हैं उनकी भी चेतना बढ़ानी है मगर पहले ही उनकी चेतना बढ़ाने पर आप नहीं जाते क्योंकि वो अपनी ही लालच में अंधे हैं दृत्राष्ट्र जैसा इंसान उसकी चेतना बढ़ाने पर कार्य नहीं हो रहा है क्रिश्न क्या कर रहे हैं कोशिश कर रहे हैं दिरोधन की बड़े करन की बड़े नहीं बड़ रही है अरजन की बड़ा रहे हैं क्यों तुम्हें ये कदम उठाना है तो प्रियोरिटी में आप देखते हैं कि जो बॉर्डर पर आए हैं लोग जो सत्य सुनने के साथ एक साइड हो सकते हैं वरना वो कभी गलत लोगों का साथ देते हैं कभी सही लोगों का साथ देते रहते हैं आपकी चतना उठी है आप देख रहे हो लोगों ने किस अंगल से सोचना चाहिए हायर अंगल क्या है क्योंकि लोगों को जीवन जीना यानि क्या उन्हें पता ही नहीं है उपभोग करना है जीवन जैसे चल रहा है इसमें जो भी बनाया जा रहा है हमारे लिए बनाया जा रहा है और हम ये खाते रहेंगे चाहे ब्रेन को गलत मैसेज जाए ऐसे पदार्त होते हैं जो डाल दिये जाते हैं पीजा बर्गर में कि ब्रेन को जा रहा है कि अच्छी फि जी जिसमें बास आ रही है उसमें भी वो मसाला डाल दिया जाए तो खाते वक्त आपको क्या लगता है अच्छा लग रहा है कैसा आश्चे रहे तो जो खोजें चल रही है ऐसी चीजों को बनाने में चल रही है लोगों को कैसे वह खिलाया जाए जिससे हमें पैसा मिलने वाल उससे उनका नुकसान हो रहा है होने दो मरेंगे मरने दो मगर हमारा बिजनिस चलना चाहिए तो चेतना जब गिरती है तो आजवी का कैसी हो लोग भूल जाते हैं क्या भी करने से पैसा आ रहा है तो वो काम हमें करना है शराब बेजकर तो शराब बेजना है बारूद बेजक तो बारुद बेजना है कोई भी इसकीम बता दे कि ये इसकीम में तुम करो तो तुम को पैसे मिलने वाले अगर लोग गलत फिल्में देख रहे हैं तो ऐसी फिल्में बनाने वाले प्रोडुसर्स को डिरेक्टर्स को और इंकरेश किया जा रहा है ऐसी फिल्में और बनाओ तो हर इंसान की जागरती क्या करेगी कुछ बातों को समाप्त करेगी और जो बाते शुरू होनी चाहिए वे शुरू होने वाली है तो ये नई हविट जो ध्यान की लगानी है हर एक में आए आप में आई है आप देख रहे है इसका लाब क्या हो रहा है ये हविट सभी में आए उसके लिए क्या किया जा सकता है तो आप सुन रहे थे ये जो भी बातें अंकुष लगाने के साथ लक्षक के साथ आजादी के साथ प्रेम बढ़ाने के साथ यह प्रेम बढ़ेगा तभी आप स्वेयं को काट पाओगे उन चीजों से जो ब्रेन में लग रही हैं अच्छी है ब्रेन में डुपामिन त्यार हो रहा है सिगनल दे रहा है तुम अच्छा खा रहे हो जो खा रहे हो वो अच्छा है तो गलत चीज का भी गलत मेसेज ब्रेन दे सकता है आज की खोजें जो चल रही हैं लोगों को कैसे आसक्त किया जा सकता है लोगों को कैसे लट लगाई जा सकती है इनको ये लट लगनी चाहिए ये बातें क्यों सुन रहे हैं आप क्योंकि आपको जागरत होना है बाहर जाकर, क्या recommend किया जा रहा है, ये सब के भले के लिए है, या इसके पीछे चंद लोगों के लिए जो बेहोश हैं, दिरोधन जैसे, दृतराश्टर जैसे, और उनके साथ रहने वाले करन जैसे, करन कैसा करदार है, जो बॉर्डर पर है, एक तरफ हो सकता है, संभावना है, तो अटलिस्ट उन लोगों तक बातें पहुँचना जरूरी है, जो मनन करेंगी, जो बायास नहीं है, जो बायास है, यानि पहले ही मन में मान कर बैठे हैं, कि ये positive लहर चेतना की नहीं बढ़नी चाहिए, इससे हमारा business कम होगा, ये बं habits लोगों में लग रही हैं, जुआ खिलने की, नेट पर, आउनलाइन पर, ये बंद नहीं होनी चाहिए, ये हर साल बढ़नी ही चाहिए, और उनके graphs बता रहे हैं उनको, कि ये बढ़ते जा रही है, उसमें ग्रावट आएगी तो उनकी चिंता हो जाएगी, उनको इससे कहा लेना देना है कि प्रथिव पर तुम क्यों आए हो, क्या करना था, तो वे तो वही करते रहेंगे, उनके अंदर भी कभी जटका लग सकता है, प्रस्ति तयार होती है, एक्सिडंस होते हैं, घटना होती हैं, उंगली माल जैसा इंसान जागरत हो सकता है, संभावना है, हमें नवनो की प्रार्थना में ये संभावना के लिए प्रेयर करनी है, कि ये विश्व की चेतना बड़े ही, टॉपिक निकलिया है, तो एक मिनिट, आप जो सुना आपने समझा, उस अनुसार प्रार्थना करें, कि ऐसे सब लोगों पर वाइट लाइट हीलिंग कर रही है, उन डरों की जिस वज़े से वे गलत कार्य को कंटिन्यू कर रहे हैं, जानते हुए भी गलत बातों को प्रमोट करने में लगे हुए हैं, सभी तक वह प्रकाश पहुंचे, तेज प्रकाश, तेज का ग्यान, पुरे दिल से जितनी चेतना आपकी बड़ी है, दियान का और जित तब ऐसे लोगों की चेतना बड़ाए, प्रिथ्वी के हर कोने में, जहां जहां बलेक स्पोर्ट्स प्रिथ्वी पर दिख रहे हैं, विजुलाइज करो, कुछ बलेक स्पोर्ट्स हैं, अलग अलग, एरियाज में, वहां वाइट लाइट उसे शुब्र बना रही है, उसे तोड कर, जंजोड कर, पिगला रही है, सब बलेक स्पोर्ट्स फिगल रहे हैं, उससे गोल्डन लाइट इमिट हो रही है, रिफ्लेक्ट हो रही है, और जहांच इतना बड़ी हुई है, वाइट स्पोर्ट्स वहां से भी, अल्रेडी गोल्डन लाइट निकल रही है, तो पूरे पृथ्वी से गोल्डन लाइट, वाइट लाइट के प्रभाव से ग्लोब को पृथ्वी को हील कर रही है, पर्यावरण को संतुलत कर रही है, गर्मी बारिश सब को संतुलत कर रही है, हर्याली को बड़ा रही है, प्रेमानल मौन चारों तरफ चा रहा है, सब ये दिरे दिरे आँखें खुलेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंग संपर्क करें आज ये शरीर की मुक्ति हो गई है सर श्री कोई सवल नहीं बचे एकदम क्लियर हो गए कौन हूँ में जो पहली बर जो किया था वो एमाई तो वो ही क्वेशन था और जब दस साल की थी तब से वो क्वेशन था यह हमाहासमानी करने के बाद वो आंसर मिल गए इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें साथ ही अपने अभिप्राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं हमारे हैपी थौट्स तेजग्यान और सर शरी तेजग्यान चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और लेटिस्ट अपडेच सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं धन्यवाद